हेलो फ्रेंड, मैं दिया आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Open4Profit में। और फटाफट वापस से थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं कि भाई मार्केट में किस तरह की हलचल मच रही है। btc की जो प्राइस है राइट now 68,000 के आसपास चल रहा है, थोड़ा बहुत डगमगा के वापस से नीचे आता है, सेल प्रेशर बना हुआ है। अब ये सेल प्रेशर क्यों बन रहा है, इसको बहुत सिंपल लफ्ज़ों में समझते हैं। कितना नीचे आ सकता है, बाउंस बैक क्या हो सकता है और क्या btc का यहाँ से एक बड़ा TARGET है कि नहीं है। बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूँगा, ज़्यादा मैं आप लोग का माइंड इधर उधर नहीं करने वाला हूँ, ओके, because मैं सिर्फ चार्ट्स को देखकर ट्रेड करता हूँ और चार्ट्स पे जो चीज़ें मिलती हैं वो हमेशा परफेक्ट होती है, ठीक है। चार्ट्स के अंदर मैनिपुलेशन नहीं होती है, जो हो रहा है उसका, उसकी हकीकत जो है वो चार्ट्स पे दिखती है। न्यूज़ ये सब जो होते हैं वो उसमें मैनिपुलेशन करके कुछ भी छापा जा सकता है, लेकिन चार्ट्स के ऊपर नहीं, ओके। तो हम चार्ट्स को लेके बात करेंगे क्या हो सकता है, और उसके साथ ही मेरे ख्याल से शायद हाँ दो ALTCOINS हैं, आ, उनके ऊपर मैं नज़र रखने को कहूँगा। और इनफैक्ट सोलाना के ऊपर भी हम लोग कवर अप करेंगे कि भाई सोलाना का क्या करना है, ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। 6% अभी बढ़ा हुआ है और नियर अबाउट 197 के आसपास जा चुका है। कितना जा सकता है, कहाँ पे उसकी बढ़िया एंट्री बन सकती है, मैटिक का क्या हो सकता है। तो बहुत ही एक, तो बहुत ही एक सुलझा हुआ एनालिसिस के ऊपर हम लोग करेंगे एंड I am sure कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर ठोक दो, अभी ठोक दो, because I know भूल जाते हो, because I know हर किसी को अच्छा खासा पैसा छापना है, ठीक है। तो मैं सीधा अभी आपको चार्ट्स पे लेके चलता हूँ और चेक करते हैं सारी चीज़ें, ठीक है। सबसे पहले crypto के मैदान को देखते हैं तो भैया लालम लाल निशान के अंदर है, कोई बात नहीं। क्या रहता है कि भाई हम एक बहुत ज़बरदस्त लेवल पे 74 के आसपास का एक लेवल btc ने ऑलरेडी हिट कर दिया, नया ऑल टाइम हाई ज़बरदस्त बनाया। आप जितने मार्केट मेकर्स हैं, ओके, they don't know कि अब आगे क्या होगा, because पहले भी देखा गया था कि भाई मार्केट बहुत अच्छा खासा चल रहा था, 69,000 के आसपास आया था, वहाँ से भी बहुत अच्छा खासा जा सकता था, लेकिन अचानक वहाँ से पूरी नैया जो थी वो पलट गई, पलट के सीधा नीचे आ गई, ओके। सो अब क्या हो सकता है, तो लोगों के माइंड में थोड़ा बहुत ये है, ऑफकोर्स सब चीज़ें बुलिश हैं, पॉजिटिव हैं, ठीक है। अब थोड़े थोड़े आर्टिकल्स भी छपने आ रहे हैं, ठीक है, कि गैरी गेंसलर के ऊपर प्रेशर बनाया जा रहा है कि भैया और कुछ ईटीएफ अप्रूवल नहीं करना है आपको, फलाना ढिकाना, ये सारी चीज़ें आ रही हैं, ओके। तो जो बड़े प्लेयर्स होते हैं वो बोल सोचते हैं कि भाई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं, ओके। तो उसमें से कुछ ऐसे होते हैं जो प्रॉफिट बुक करते हैं। अब ज़्यादा लोग जब प्रॉफिट बुक करते हैं तो बाकी की नज़र भी आती है कि भैया हम काहे पीछे रहे, हम भी प्रॉफिट बुक करेंगे। तो ये थोड़ा बहुत मेरे ख्याल से प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, और अनटिल अनलेस कि यहाँ से वापस एक नया ऊपर की तरफ रैली आती है कि नहीं आती है, ठीक है। तो अभी जो मार्केट स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, जो लास्ट टाइम मैंने ये तो 5 मिनट्स का चार्ट है, मैंने आपके साथ शेयर किया था, ब्रेक हुआ था और उसके नीचे प्राइस आई थी। और राइट now columns में हम लोग यहाँ पर नज़र डालते हैं तो देख सकते हैं कि जब भी ये जो सेक्शन है यहाँ पे अच्छी खासी वॉल्यूम बनती है और वॉल्यूम बनी, प्राइस ऊपर गया, लेकिन स्टिल जो सेल प्रेशर है वो वापस उतना ही है, 68,000 के आसपास आई है, उससे थोड़ा बहुत और नीचे जा सकता है। तो I am sure कि ये शायद 66 के आसपास या उससे नीचे जा सकता है और थोड़े बहुत और नीचे के लेवल से वो आगे मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करूँगा। और उससे पहले थोड़ा सा हम क्या करते हैं कि डॉलर इंडेक्स है ना, उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए हमेशा से मैं कहते आता हूँ, जब भी ट्रेडिंग करो डॉलर इंडेक्स पे नज़र रखो, डी एक्स वाई वो एग्जैक्टली क्या कर रहा है। वो अगर ऊपर ऊपर जा रहा है, मजबूत हो रहा है डॉलर, तो भैया ये सारी चीज़ें नीचे आने वाली, स्टॉक मार्केट नीचे आने वाली। सिंपल फॉर्मूला है, पहला स्टेप तो यही होता है, इसको देख लो, उसके बाद से जो आपको माथा पच्ची करना है करो। ओके, तो मैं यहाँ पे आपको डॉलर इंडेक्स के चार्ट पे लेके चलता हूँ। सिंपल सा वन डे का चार्ट है और देखो ये एक बना है, यहाँ से रिवर्स रिवर्सल हुआ, एक इसने पीक मारा नियर अबाउट 104.9 के आसपास, फिर नीचे आया है, ठीक है। अब ये रिवर्सल यहाँ से हुआ है, ठीक है, लो बना था। अब ये जो एक लो बना के जो उठ रहा है ये हायर लो हो गया, यानी कि अगर मैं समझाने की कोशिश करूँ इस हिसाब से ये चैनल बन रही है, ठीक है, और ये चैनल इस हिसाब से आ जाएगी। तो अगर ये प्राइस डी एक्स वाई की वैल्यू यहाँ से ऊपर ऊपर जाती है तो ऑफकोर्स हमको थोड़ा बहुत btc या जो स्टॉक्स है वो सब लड़खड़ाते हुए नजर आएंगे, because btc bitcoin का ई टी एफ आ चुका है, ठीक है, जो स्टॉक एक्सचेंजेस के ऊपर ट्रेड किया जा रहा है। ओके, तो ये फिर थोड़ा बहुत इसमें मेरे ख्याल से ये जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा, डॉलर इंडेक्स जाएगा, और फॉर that reason थोड़ा बहुत हमें प्राइस में करेक्शन देखने को मिल सकती है btc में। ऑफकोर्स करेक्शन होनी भी चाहिए, जो इतनी रैली आ गई है तो भैया सब थोड़ा बहुत आराम करेंगे, ठीक है। तो आपको हमको भाई सब ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर नज़र रखना है। फ्लॉकी है वो भी उछलेगा, डॉट जो है ये भी जाना है, मैटिक 1.14 के आसपास आ रहा है, ठीक है, ये इसका भी अभी TARGET पेंडिंग है। ओके, तो बहुत सारे ऐसे कॉइन्स हैं जिनके अंदर हम ट्रेड करते हैं, सब ऑलरेडी नीचे हैं, ठीक है। तो ये आपको एक मौका मिल रहा है और मैं बताऊंगा कौन से एक लेवल आता है जहाँ पे आपको थोड़ा बहुत एक कोशिश करनी है वापस से लेने के लिए, ठीक है। ये बाउंस बैक करेगा, डोंट थिंक कि ये बहुत नीचे आएगा। ओके, अब सवाल ये आ जाता है यहाँ पे भाई सबका कि भाई कितना ये नीचे बाउंस बैक करेगा, उसके ऊपर थोड़ा सा एक हम लोग आइडिया लेते हैं। देखिए एक सिंपल से आपको नीचे के सपोर्ट लेवल में बताता हूँ वापस से क्या है। 65,000 एक और सपोर्ट लेवल है, यहाँ 66,000 दिखता है, सेफर साइड 65,000 पकड़ो, एक सपोर्ट लेवल है। अगर उस पर वो टिकता नहीं है, उससे नीचे आता है, ठीक है, तो हमें वापस से मार्केट में थोड़ा बहुत एक सेल प्रेशर देखने को मिल सकता है। और मैं कहूँगा कि भाई आ जाए, थोड़ा सा सेल प्रेशर आ जाए, ठीक है, ताकि हम वापस से माल उठा सके सस्ते में, क्योंकि अभी यार सब कुछ ऊपर ऊपर है, ठीक है। तो जो भाई लोग रह गए हैं उनको भी एक मौका मिल सकता है। तो मैं ये तो यही चाहूँगा एज ए ट्रेडर कि भाई थोड़ा सा प्राइस नीचे आ जाए, मुझे और और सस्ते मिल जाए। तो इस हिसाब से 65 पहले अपना है, ठीक है, 65 अगर टूटता है देन अगेन हम 50 की रेंज के अंदर आ सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई वो अचंभे की बात नहीं होगी, ठीक है। तो मार्केट को देख के ट्रेड करो, ट्रेंड नीचे की तरफ है तो थोड़ा सा ट्रेंड के ऊपर आप ध्यान दो और अकॉर्डिंगली स्कैल्पिंग कर सकते हो तो कर लो इसके अंदर, ठीक है। अब बात आती है btc के बड़े लेवल की, ठीक है। ये तो ये बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है, जो डिप आ रहा है ना, हमेशा से हम बात करते हैं करते हैं कि भाई ये डिप आ रहा है, डिप आ रहा है, उस समय लोग कुछ करते नहीं है, उसके बाद से फटाक से प्राइस ऊपर आती है। हमने प्रीवियसली देखा हुआ है भाई कि btc के जो प्राइस है दस हज़ार नीचे आई, दस हज़ार ऊपर मारा, छः हज़ार नीचे आई, आठ हज़ार ऊपर मारा, इस हिसाब से चल रहा है। तो अभी भी कोई ज़्यादा नहीं है, सिर्फ सेवेंटी फोर से हम सिक्सटी सेवन के आसपास आए हैं, ठीक है। ये ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से दस हज़ार भी नहीं हुआ है, ठीक है, लमसम आठ हज़ार के आसपास या सात हज़ार के आसपास समथिंग हुआ है, ठीक है। तो ये अचानक बाउंस बाउंस बैक भी कर सकता है, ठीक है। तो btc का बिगर पिक्चर हम देखते हैं क्या हो सकता है, मतलब TARGET वगैरह क्या हो सकता है। तो चार्ट्स के ऊपर एक बहुत बढ़िया पैटर्न मिला है जो कभी-कभी देखने को मिलता है, और ये जो पैटर्न है ये तहलका मचाने वाला पैटर्न होता है। ये एक btc का बहुत तगड़ा एक TARGET दिखाता है, वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले थोड़े से ALTCOINS हैं उनको हम लोग चेक कर लेते हैं क्या करना चाहिए, ठीक है। चलो सोलाना की सबसे पहले बात करते हैं। वीकली चार्ट है, सोलाना में क्या करना चाहिए। बहुत ऊपर निकल गया था, ये भी यहाँ तक आया था जो उसका TARGET था एज पर फिबोनाची, ठीक है, 197 के आसपास था। इसको जब आपको बाय करना है ना, तो मैं आपको एक TARGET दूंगा, 125 के आसपास बाय करना, एक करेक्शन आएगा वहाँ पे बाय करना, ठीक है। करेक्शन तो ऑफकोर्स थोड़ा बहुत आता ही है सबके अंदर, ठीक है। और वो करेक्शन हम फिब के रेशियो को पकड़ रहे हैं। सेकंड गोल्डन रेशियो जो होता है 38.2, इसको पकड़ो, और उसके बाद से एक और जो गोल्डन रेशियो है ये पकड़ो। तो 125 यहाँ पे आपको बाय करना है, और अगर उससे नीचे फिसलता है तो फिर आपको 79 के आसपास इसको एवरेज आउट करना है, ठीक है। ये सोलाना के टारगेट्स है। सोलाना बहुत ज़बरदस्त चला है, तो ये नीचे थोड़ा बहुत लड़खड़ाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ऑल्टकॉइन जो आपके साथ यहाँ पे मैं शेयर कर रहा हूँ, इसका TARGET बहुत ज़बरदस्त पकड़ा हुआ है, ओके, क्योंकि ये अपने मजबूत सपोर्ट के आसपास बैठा हुआ है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अल्फा की बात कर रहे हैं, इसको सीधा लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करो, ओके। अगर सही में अच्छा खासा कहते हैं ना कि मिलियनेयर बिलियनेयर वाला एक प्रॉफिट आपको कमाना है, जो हमेशा लोग बात करते हैं कि भाई 2000% मार दिया, 4000% मार दिया, तो लेना लेके होल्ड करना सीखो। नहीं सीखोगे 5-10% के अंदर आप खेलते रहोगे, फिर बीच में एक ऐसा पोजीशन आएगी जहाँ पे आपका 25-30% का लॉस हो गया, हाथ में क्या बचा, कुछ नहीं बचा, ठीक है। होल्ड करना सीखो। यहाँ पे अल्फा में अच्छा खासा डाउन चैनल है वीकली, यहाँ से इसका ब्रेकआउट हुआ है और ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, देखो उसको तोड़ के प्राइस ऊपर है, थोड़ा बहुत यहाँ पे प्लस माइनस हो सकता है, 0.17 के आसपास चल रहा है। इसको आराम से एक लंबा TARGET आप पकड़ सकते हो, it's all up to you, ठीक है। मैं इसको वापस से प्रीवियस TARGET के आसपास भी देखूँ, 2.4 के आसपास भी देखूँ, तो नियर अबाउट ये आराम से दो ढाई हज़ार परसेंट ऊपर की तरफ हमें दिखता है, ठीक है। तो इसके ऊपर नज़र बनाओ, लो होल्ड करो अगर प्रॉफिट चाहिए तो। चलिए एक और यहाँ पे आपके साथ मैं एक ऑल्ट कॉइन शेयर कर रहा हूँ। एपीटी आपके साथ शेयर किया था, बहुत तगड़ा इसने हम सबको मुनाफा दिया था, सबने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया था। क्या हो सकता है, देखिए एपीटी के अंदर तेज़ी और वापस से देखने को मिल सकती है। यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा हूँ चार्ट के ऊपर, इलियट वेव मैंने डाला हुआ है। और ये एक चीज़ भी इसके अंदर आपको एक ट्रिक भी सिखा देता हूँ कि यहाँ पे TARGET प्रोजेक्शन किस हिसाब से दिखता है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से ड्रॉ किया है, पहला वेव, दूसरा वेव, तीसरा वेव, चौथा वेव यहाँ कंप्लीट, पांचवा वेव इन प्रोग्रेस है। कैसे करने का, ये टारगेट्स मैंने नहीं डाले, अपने आप ऑटोमेटिक आया। कैसे डालना है, इसको डबल क्लिक कीजिए, एलियट वेव जो है इन प्रोग्रेस पे क्लिक करना है, शो प्रोजेक्शंस पे आपको क्लिक करना है, ओके करना है, आपको ये प्रोजेक्शन मिल जाएगा। यानी कि पांचवा वेव जो होता है वो थर्ड वेव की तरह बहुत लंबा होता है। दैट मीन्स कि ये आराम से जा सकता है। फिब का रेशियो 0.618 यानी कि 18 से 21 के आसपास जा सकता है। मैं अपना TARGET यहाँ पे 20 का बना रहा हूँ एपीटी का, ठीक है। और इसको अगर तोड़ता है, ब्रेकआउट होता है तो 27 के आसपास भी जा सकता है, ठीक है। तो एपीटी है, इसके ऊपर आप नज़र बना के चलो, मुझे यहाँ पे चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव दिख रही है, ठीक है। अब मैं आपको ज़्यादा वक्त नहीं लेने वाला हूँ, सीधा btc के इंपॉर्टेंट बुलिश एनालिसिस के ऊपर हम लोग चलते हैं, क्या होगा। ओके, देखो btc का यहाँ पे चार्ट ओपन करके रखा है, यहाँ पे कौन सा आपको पैटर्न दिख रहा है, Adam and Eve pattern. Okay, आप गूगल में सर्च करना, आपको इसके बारे में पूरा मालूम पड़ जाएगा क्या है। ओके, ये कप एंड हैंडल पैटर्न जैसा होता है लेकिन इन्वर्स होता है, ठीक है, इस तरफ होता है ये। ओके, तो यहाँ पे ये पूरा नेकलाइन है, ग्रीन वाली जो लाइन है ना, ये यहाँ पे। तो मैं इन शॉर्ट आपको ये समझाता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ऊपर वाली लाइन 67,845, ओके, तो ये हमारी नेकलाइन है 68,000 और मोटा मोटा पकड़ो कि 70,000, ठीक है, सेफर साइड पकड़ो, तो 70,000 से ये वापस अगर ऊपर आता है इस बार, ओके, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि btc ज़बरदस्त एक रैली पकड़ेगा, क्योंकि यहाँ से एडम एंड ईव पैटर्न का नेकलाइन यहाँ से ब्रेक हुआ है, प्राइस अच्छा खासा ऊपर जा सकता है, ठीक है। और ये जो TARGET है, बहुत सिंपल तरीका है, यहाँ से मैंने ये परसेंटेज नापा है कितना है, जो कर्व है 317% और फिर यहाँ से मैंने क्या किया, नेकलाइन के यहाँ से जो ब्रेकआउट हो रहा है यहाँ से उठा के मैंने 317% में यहाँ से गिनता हूँ तो लमसम इस रेंज के आसपास आता है, ठीक है, जो होता है नियर अबाउट 2.5 लाख के आसपास btc की प्राइस। ओके, उससे पहले एक झटके में तो नहीं जाने वाला है, उससे पहले यहाँ से जाएगा प्राइस ऊपर ब्रेकआउट करके एक लाख, एक लाख दस हज़ार के आसपास जा सकता है, नीचे आएगा रिटेस्ट करेगा वापस 80,000 के आसपास आएगा, क्योंकि 1 लाख की जो फिगर होगी वो थोड़ा सा साइकोलॉजिकल एक फिगर होगा, जैसे हिट होता है लोग सेल ऑफ करते हैं, जैसे 69 का था, 74 का था, उसी हिसाब से 1 लाख के आसपास आएगा, लोग सेल ऑफ करेंगे, वापस 80,000 के आसपास आएगा, रिटेस्ट करेगा, फिर प्राइस अपना नेक्स्ट लाख पकड़ेगा, फिर 1 लाख को यहाँ पे जब ये तोड़ेगा तो अच्छा खासा प्राइस में हम इजाफा देखेंगे, ठीक है। अब ये आराम से महीने आस में आराम से लग सकते हैं। बट ये जो सेक्शन है, ठीक है, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये बहुत जल्दी हो जाएगा, हॉल्विंग के आसपास में ये सारी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। तो btc पे बी पॉजिटिव, ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पे अच्छी खासी चल रही हैं, कोई मेरे ख्याल से यहाँ पे पैनिक वाली चीज़ें नहीं है। ऑफ कोर्स न्यूज़ आर्टिकल्स वगैरह को जितना अवॉइड करोगे अच्छा है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं बस उस पर फोकस करो, हाँ ऐसी न्यूज़ आ रही है वैसी न्यूज़ आ रही है, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो को मैं वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर ठोक देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना। जल्द मिलेंगे, till then take care and have a great day.